फ्री सब्सक्राइब कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएँ रोज पाएँ ऑसम नॉलेज वीडियोस।
दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ CRO क्या होता है। CRO यानी कि कन्वर्जन रेट ऑप्टिमाइजेशन। मात्र दो मिनट की वीडियो में आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा, क्यों करते हैं ये समझ में आ जाएगा। देखते रहिए इस चैनल को आगे। मेरा नाम है हुसैन, आप देख रहे हैं Jawabi Baba channel. Let's begin. CRO conversion rate optimization, नाम से ही पता लग रहा है कि हर वो काम, हर वो एक्शन, हर वो एक्टिविटी जो कि आप करते हैं एक website के ऊपर, जिससे कि आपका कन्वर्जन, उस website का कन्वर्जन आप बढ़ा सकें। कितना बढ़ा सकें ये आपके ऊपर है, जितना पॉसिबल है उतना। इसका आप एक गोल रख सकते हैं कि आपको कितना बढ़ाना है और फिर आप कंटिन्यू काम कर सकते हैं उसको ऑप्टिमाइज करने के लिए। ऑप्टिमाइज मतलब जितना ज़्यादा हो सके उतना हमेशा सस्टेन करने के लिए। कन्वर्जन रेट ऑप्टिमाइजेशन को आप इस तरीके से समझिए कि अगर कोई website है तो उस website का एक पर्पज़ है, एक मकसद है। आप एक डिज़ायर्ड एक्शन चाहते हैं उस website का। वो website चाहे तो ट्रांजैक्शनल हो सकती है या फिर इंफॉर्मेशन website हो सकती है। कैसी भी website है, उस website बनाने वाले का, ओनर का एक उद्देश्य है कि जो कस्टमर, जो विजिटर, जो यूज़र मेरी website पर आए वो ये एक पर्टिकुलर काम करे और उसके बाद चला जाए। तो ये जो डिज़ायर्ड काम है, जब ये हो जाता है, इसी को कन्वर्जन बोलते हैं, राइट। कन्वर्जन आप अपना खुद डिफाइन कर सकते हैं कि आपके लिए कन्वर्जन क्या है। अगर कोई website है जो सिर्फ टाइम बता रही है, अलग-अलग देशों में वर्ल्ड टाइम बता रही है कि कहाँ पे कौन से शहर में क्या बज रहा है, यूज़र आया, उसने टाइम देख लिया, तो यही एक गोल कंप्लीशन हो गया, तो इसी को कन्वर्जन कह लो। कोई website है जो सामान बेच रही है, जैसे कि अमेजॉन, विजिटर आया, सामान देख रहा है, फिर ख़रीद रहा है, तो ख़रीदने के बाद ये कन्वर्जन है। छोटे-छोटे गोल्स भी हो सकते हैं, जैसे कि सब कन्वर्जन, जैसे कि सामान ख़रीदने से पहले उस पर अवेयरनेस दिखाता है कस्टमर, ठीक है। क्या होता है, जब ट्रैफिक website पे आता है तो एक अवेयरनेस के थ्रू आता है, उसको अवेयरनेस होती है उस website की, वो मार्केटिंग के थ्रू आप अवेयरनेस क्रिएट करते हो, पता लग, कस्टमर को पता लगवाते हो कि भाई हमारी website है, हमारी website पे आ, ठीक है। जब वो website पे आता है तो आप अलग-अलग कंटेंट activities करते हो, बैनर लगा के, प्रमोशंस चला के, कंटेंट में अलग-अलग रंग, बैनर्स वगैरह का इस्तेमाल करके आप कस्टमर को अट्रैक्ट करते हो, जिससे कि उसमें इंटरेस्ट जागे। अपने प्रोडक्ट की आप स्पेसिफिकेशंस, बेनिफिट्स, आप ये फीचर्स बताते हो जिससे कि कस्टमर में इंटरेस्ट जागे। तो यहाँ पे इंटरेस्ट बिल्ड हो रहा है। जब इंटरेस्ट बिल्ड होता है तो वो भी एक कन्वर्जन गोल हो सकता है। आप उसको सब कन्वर्जन गोल कह लो कि कस्टमर लैंडिंग पेज पे आया, उसको जो भी कंटेंट हमने दिखाया अच्छा लगा तो उसने प्रोडक्ट को ऐड टू कार्ट करके क्लिक ऐड टू कार्ट किया, बास्केट में ऐड किया, तो ये भी एक सब कन्वर्जन हो गया। तो अल्टीमेट कन्वर्जन आपकी website का तब बढ़ेगा जब आप ये छोटे छोटे कन्वर्जन्स को भी बढ़ाओगे। तो कुल मिला के ये सब कुछ CRO में आता है। CRO एक बहुत बड़ा वेग टॉपिक है, इसके अंदर बहुत सारे सब टॉपिक्स हैं। उसमें एनालिटिक्स कैसे करते हैं, उसमें सेगमेंटेशन कैसे करते हैं, उसमें पर्सनलाइजेशन कैसे करते हैं, ये सारी की सारी चीज़ें CRO के ऊपर आती हैं, CRO के अंदर आती हैं। तो आगे मैं इस वीडियो पे, आगे मैं इस चैनल पे <clears throat> और भी वीडियोस बनाता रहूँगा जो कि CRO से रिलेटेड होंगे, CRO के अंदर हम जो काम करते हैं उनसे रिलेटेड होंगे। लेकिन आज के वीडियो का मकसद था आपको CRO का मोटा-मोटा मतलब समझाना। क्या समझा हमने? Conversion rate optimization, every activity that we do on our website that helps the visitor to convert, convert into the desired action that we want the user to take. Those all activities are called CRO activities, conversion rate optimization activities. Subscribe to this channel so that you can continue to watch all my videos which will be related around e-commerce, internet, digital marketing. I'll see you in the next one. Thank you.